आप देख रहे हैं नवोदय टाइम्स पंजाब केसरी टीवी। पिछले हफ्ते से पंजाब में जो है हालात थोड़े से बेकाबू होते जा रहे हैं। पहले Beadbi की घटनाएं और उसके बाद कल लुधियाना के अंदर ब्लास्ट हुआ है। इसको BJP के नेता इंद्रजीत जी कैसे देखते हैं? हमारे साथ इंद्रजीत जी हैं। इंद्रजीत जी, लगातार पिछले तीन महीने पहले आप BJP में शामिल हुए हैं, लेकिन अब जिस तरीके से चुनाव नज़दीक हैं, ऐसी घटनाएं हो रही हैं, इसके पीछे आप वजह क्या मानते हैं?
देखिए, इसके विजय मैं आपको एक थोड़ा सा पहले तो आपको बहुत पीछे लेके जाना चाहूँगा कि जब से मैं देखा, मैंने अपनी होश संभाला है, तो पहले क्या होता था, अभी का- पंजाब की हिस्ट्री पढ़ ली है तो वहाँ पे दो ही पार्टियाँ थी, तीसरी कोई पार्टी आज तक ना उठी है। आप देखिए क्या चेंज आ रहा है, लोगों में अवेयरनेस आ रही है। पर उससे पहले दो ही पार्टियाँ थी, Congress थी या Akali Dal था। तो Akali Dal क्या होता था, बादल तोड़ा और तलवंडी तीनों मिल जाते थे, जब इकट्ठे होते थे गवर्नमेंट भी बना लेते थे, और जब ये आपस में ताकतों के पीछे लड़ पड़ते थे तो ये Congress ढाई साल के बाद इनकी गवर्नमेंट गिर जाती थी, तो फिर पाँच साल के लिए Congress आ जाती थी। तो मैं ये चीज़, क्योंकि ये जो डिस्टर्बेंस हो रही है, इनमें और कोई तीसरी पार्टी का सवाल ही पैदा नहीं होता। अगर हिस्ट्री पढ़ो तो ये दो ही पार्टियां हैं जो कि पंजाब को लोगों को डरा धमका के, जो रूलिंग पार्टी होती है, और रूलिंग पार्टी क्या करती है, वो तो अपनी सेफ साइड लेके चलती है। जो अपोजिशन होती है इलेक्शनों के दिनों में वो बदनाम करने की कोशिश करती है। उनको भी बदनाम करना है कि देखिए ये संस्था चा- जो Congress पार्टी है या जो रूलिंग पार्टी है वो प्रॉपर से शासन ठीक नहीं कर रही, बम पटाखे करवा देते हैं। इनको पब्लिक से कुछ नहीं लेना देना, पब्लिक मरे या कैसा भी हो, इनको तो ये दिखाना कि उनको बदनाम करने की कोशिश करनी। अब जब Akali Dal आ जाएंगे, इलेक्शन दोबारा से ट्रेलर हो जाए, तब भी ये होंगे, वो, वो Congress करवाएगी फिर Akali Dal को बदनाम करने की। तो ये सारी सियासत जो है ये इन्हीं की Congress और Akali Dal की है, तीसरी कोई पार्टी को मैं नहीं बदनाम करूंगा।
लेकिन Beadbi की घटनाएं हुई, अमृतसर के अंदर हुई, कपूरथला के अंदर हुई, जिस तरीके से अमृतसर के अंदर हुई है, तो उसका जो कहा जा रहा है कि कोई भी आईडी प्रूफ जो है वो नहीं मिला है।
देखिए, आईडी प्रूफ तो सोची साची सम, शास- अ, सोची साची जो है ये चल रही है। तो आप एक चीज़ नोट कीजिए ना, जो मैंने आपको पहले भी बताया कि अभी कौन सी पार्टी है जो Beadbi हुई, गोलीकांड हुआ, गुरु गोबिंद सिंह जी, अ, गुरु बाबा जी की अ, Beadbi हुई, तो किसने करवाया? अकालियों ने और Congress ने। और जब Congress में कैप्टन अमरिंदर सिंह जी थे, उन्होंने जब इलेक्शन लड़े तब वो Congress में थे, तब उन्होंने गुटखा साहब की Beadbi करवाई, हाथ में लेके कस्में खाई। इन्होंने Beadbi कराई जब इनकी गवर्नमेंट थी। तो ये दोनों ही पार्टियां करवाती हैं।
और
कैप्टन साहब की आपने बात करी, कैप्टन साहब अब BJP के साथ मिल रहे हैं, तो अब कैसे देखते हैं पंजाब में किस तरीके से जाएंगे वो चुनाव में, क्योंकि आप तो कह रहे हैं कि कैप्टन साहब ने Beadbi की घटनाएं घटवाई हैं।
नहीं, देखिए मैं देखिए मैं जो बात सच्ची बात है वो उसको नकारा नहीं जा सकता कि जब गुटखा साहब हाथ में लेकर तो हमने कसमें खाई मैं ये करूंगा वो करूंगा, तब तो आप Congress में थे, ठीक है, और आज ठीक है आप हमारे BJP में हमारे साथ आ गए हैं, तो उस टाइम तो वो Congress में थे ना, तो Beadbi तो हुई है ना। तो देखिए वे तो एक गुरु घर की एक चीज़ है कि जो आदमी गुरु घर को बदनाम करता है और Beadbi करता है वो सज़ा तो भुगतता ही है।
क्या चुनाव नज़दीक है, ऐसी घटनाएं जो हो रही हैं वो राजनीतिक स्टंट है?
ये टोटली राजनीतिक स्टंट है ना, तो उसका पता लगेगा जितना मर्जी आप कोशिश कर लो, क्योंकि उसको आप देखिए एक चीज़ नोट कीजिए, हम गरीब से गरीब आदमी भी जहाँ उसके पास अपना आइडेंटिटी कार्ड होगा, आज ऐसा कोई आदमी नहीं है मार्केट के अंदर कि जिसके पास मोबाइल ना हो, जिसके पास अपना कोई प्रूफ ना हो, बेशक कहीं का भी रहने वाला हो, ऑल ओवर इंडिया कहीं का भी रहने वाला हो। अब जो हरमंदर साहब में Beadbi करवाई उसके करवाई गई है, वो भी एक साजिश थी कि उसके ऊपर ना कि किसी को पता ना चले कौन है, ना उसके पास कोई आइडेंटिटी प्रूफ मिला, ना फ़ोन मिला, ना कोई उसका नाम का पता चला, ना कुछ चला। वही चीज़ उसी तरीके से इसमें भी हुआ है जो लुधियाना गोलीकांड में हुआ है। उस आदमी का, का कोई सबूत नहीं, वो ये बीच में मारा भी गया, वो ना उसके पास आधार कार्ड मिला, ना उसका कोई आइडेंटिटी प्रूफ मिला, ना मोबाइल मिला, सिर्फ एक उसके बाजू पे खंडे का निशान था, दैट्स इट। अब ये एक जो भी बंदा जिससे करवाता है वो जो बंदा जो दूसरा कोई करेगा तो नेचुरली कोई ना कोई तो सबूत छोड़ेगा। अब ये एक प्लान है सारा कोई बदनाम करने का Congress को, क्योंकि अब BJP ने जो Congress के मुद्दे थे किसानों के वो भी वापस ले लिए, और जो उनको चाहिए था किसानों को उससे ज़्यादा बढ़कर दिया है मोदी जी ने। अब इनको ये डर लग रहा है कि ये तीसरी शक्ति कहीं उठ के ना आ जाए, ये मेन चीज़ है।